समारोह को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। समारोह को इंग्लिश में आप Function या Ceremony कह सकते हैं। Function या Ceremony. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि शादी समारोह मार्च में होगा तो आप कह सकते हैं the wedding ceremony will be held in March. The wedding ceremony will be held in March. या अगर आप ये कहना चाहें कि समारोह की शुरुआत तुरही की धुन से हुई तो आप कह सकते हैं the ceremony opened with a fanfare of trumpets. The ceremony opened with a fanfare of trumpets.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।